नमस्कार friends, peacefull home and environment channel में आप सबकी स्वागत है और मैं मिसेस धारा। फ्रेंड्स, आप स्क्रीन पर जो फूल देख रहे हैं, इस फूल की नाम है Pansy. आज मैं आपको Pansy के बारे में इंफॉर्मेशन देंगे। Pansy एक बहुत ही सुंदर कलरफुल विंटर फ्लावर है। विंटर गार्डन में हम सभी लोग Pansy लगाना पसंद करते हैं। तो Pansy को कैसे लगाएंगे, किस तरह की मिट्टी यूज़ करेंगे या इसका देखभाल कैसे करेंगे, इस बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में देंगे। लेकिन उसके पहले बोलेंगे, अगर आप चैनल में नए फ्रेंड हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अनुरोध है लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, Pansy की देखभाल के बारे में हम लोग पूरा इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। Pansy एक बहुत ही कलरफुल सुंदर फूल है। ढेर सारे कलर्स में ये फूल देखा जाता है। रेड, येलो, वायलेट, ऑरेंज और भी कई तरह के कलर्स में ये फूल देखा जाता है। तो हम लोग इस फूल को कैसे बहुत अच्छे से अपने गार्डन में कर सकते हैं, इस बारे में जान लेंगे। सबसे पहले हम बोलेंगे इसकी पॉट सिलेक्शन के बारे में। Pansy के लिए कभी भी बहुत ज़्यादा बड़ा साइज पॉट सिलेक्शन ना करें। Pansy के लिए चार इंच, छः इंच या मैक्सिमम आठ इंच की पॉट ही बहुत अच्छा रहता है। मैं बोलूँगी छः इंच के पॉट में अगर आप Pansy लगाते हैं तो वो सबसे अच्छा रहेगा। अभी इसकी मिट्टी कैसे बनाया जाए। Pansy एक बहुत ही सॉफ्ट रूटेड और सॉफ्ट स्टेम वाली पौधा है, इसलिए इसकी potting mix ऐसे बनाना पड़ेगा ताकि उसके अंदर पानी बिल्कुल भी ना रुके। बहुत ही वेल ड्रेन्ड मिट्टी होनी चाहिए। इसलिए इसकी जो potting mix बनाएंगे, इसके potting mix में बालू या कोकोपीट ज़रूर ऐड करें। इसके लिए एक भाग गार्डन soil, एक भाग बालू और एक भाग compost, ऐसे आप इसकी मिट्टी बना सकते हैं। और अगर आप कोकोपीट यूज़ करते हैं या कोकोपीट यूज़ करना पसंद करते हैं तो बालू के जगह पर आप कोकोपीट डाल सकते हैं। अगर आप कोकोपीट डाल रहे हैं तो एक भाग कोकोपीट, एक भाग गार्डन soil और एक भाग compost मिलाइए। उसके साथ एक चम्मच बोन मिल, बोन मिल नहीं सॉरी, एक चम्मच नीम की खली अगर मिला देते हैं तो Pansy के लिए वो बहुत अच्छा potting mix बन जाएगा।
ऐसी वेल ड्रेन potting mix में अगर आप लगाएंगे तो Pansy बहुत अच्छे से ग्रोथ करते रहेंगे। अभी इस पौधे को रखेंगे कहाँ? बहुत लोग बोलते हैं कि Pansy को बहुत ज़्यादा धूप में नहीं रखना चाहिए, लेकिन आप जो पौधा देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये पौधा फुल डे सनरे में रहते हैं। मेरे गार्डन की जिस जगह पर सुबह से शाम तक की धूप आता हो उस जगह में मैं इस पौधे को रखती हूँ और आप खुद देख रहे हैं इस पौधे की ग्रोथ कितनी अच्छी है। पूरा पौधा फूलों से और कलियों से भरा हुआ है और जब भी फूल खिलने के बाद झड़ने लगेंगे, ढल जाएगा, आप हमेशा उस सूखे हुए फूल को तुरंत हटा दे पौधे से। ऐसा करने से Pansy के पौधे में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फूल आपको मिलते रहेगी। तो बहुत ज़्यादा धूप जहाँ आता है वहाँ भी आप रख सकते हैं, और नहीं तो सुबह की तीन चार घंटे की धूप में भी अगर रखेंगे तब भी Pansy बहुत अच्छी तरह से चलती रहेगी। अभी इसको किस समय पर लगाया जाए? Pansy लगाने के लिए जो सही समय है वो है नवंबर की फर्स्ट वीक। आप अगर नवंबर की फर्स्ट वीक में इस पौधा को लगा रहे हैं तो पूरी सीज़न भर आपको बहुत अच्छी फूल मिलती रहेगी और अप टू अप्रैल तक ही Pansy में आपको फूल मिलेगी। उसके बाद जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी Pansy का पौधा खराब होना शुरू हो जाता है। गर्मी में Pansy का पौधा सरवाइव नहीं कर पाते हैं। पानी इसमें कैसे डाला जाए अभी ये जान लेंगे। Pansy के पौधा बहुत ही सॉफ्ट रूटेड होता है, ये मैं पहले ही बोली हूँ, इसलिए इसके मिट्टी हमेशा चेक करने के बाद ही पानी डालिए। मिट्टी में अगर ज़्यादा पानी हो जाएगी, जड़ में अगर बहुत ज़्यादा पानी पहुँचेगी तो जड़ सड़ सकते हैं, जिसके वजह से आपका पौधा डैमेज हो सकती है। इसलिए हमेशा मिट्टी चेक करने के बाद ही पानी डालिए। मिट्टी की ऊपरी सतह जब ड्राई हो जाएंगे तभी आप Pansy के पौधे को पानी देंगे। अभी बात कर लेते हैं इसकी fertiliser के बारे में। Pansy को बहुत ज़्यादा fertiliser की ज़रूरत होती नहीं है, लेकिन फिर भी आप अगर पौधे को बहुत बुशी बनाना चाहते हैं या बहुत अच्छा क्वांटिटी में फूल पाना चाहते हैं तो हर पंद्रह दिन छोड़ के आप लिक्विड खाद इसकी मिट्टी में डालिए। सरसों की खली की तरल खाद भी डाल सकते हैं, या तो सब्जी के जो छिलके होते हैं उसको पाँच दिन या छः दिन पानी में भिगो के रखिए और पाँच छः दिन बाद या सात दिन बाद उस पानी के साथ सब्जी के छिलके की जो भिगोए हुए जो पानी है उसके साथ छः गुना या सात गुना पानी और मिला के आप वो पानी भी इस पौधे में डाल सकते हैं, इस पौधे की मिट्टी में डाल सकते हैं। पौधे में पा, पानी बिल्कुल ना डालें, हमेशा गमले की मिट्टी में आप पानी या fertiliser डालिए।
अभी बात करेंगे इसकी कीटनाशक के बारे में, कीट कीड़े मकोड़े की जो प्रॉब्लम है, इसमें एफिड्स, माइट्स और बाग्स की काफ़ी अटैक होते रहते हैं, इसलिए आप नियमित कीटनाशक स्प्रे करेंगे। अगर आप केमिकल स्प्रे करते हैं तो भी ठीक है, और नहीं तो नीम तेल आप अगर हर पंद्रह दिन छोड़ के स्प्रे करेंगे तो सही रहेगा। और अगर आप नीम तेल नहीं स्प्रे कर रहे हैं तो नीम के पत्तों को बॉयल करके वो पानी भी आप इसके पौधे में, Pansy के पौधे में अगर स्प्रे करेंगे पंद्रह दिन के इंटरवल में, तब भी आपका पौधा बहुत अच्छा रहेगा। और एक बात जो सबसे ज़रूरी है वो है Pansy के पौधे में फंगस अटैक की टेंडेंसी देखा जाता है, इसलिए हर दस दिन या बारह दिन या ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन के इंटरवल में एक बार आप अगर Fungicide प्रयोग करेंगे तो भी तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि Fungicide अगर समय-समय पर आप इस पौधे को डालेंगे, इस पौधे में अगर स्प्रे करेंगे तो फंगस अटैक से ये पौधा बचा रहेगा और बहुत अच्छे तरह से आपको फूल देते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, नमस्कार।